IPL 2024 के ऑक्शन से पहले दिल्ली कैपिटल को एक बड़ा बूस्ट मिला था। क्या बूस्ट मिला था? बूस्ट ये मिला था कि उनके आन बान शान और कप्तान कौन, Rishabh Pant, ये IPL खेलने वाले हैं। और ये बहुत बड़ा बूस्ट है क्योंकि Rishabh Pant के आने से बैटिंग मजबूत हो जाती है, एक उनको कीपर मिल जाता है और उसके अलावा कप्तान मिल जाता है। तो मतलब कि ट्रिपल रोल उनका रहता है और एक खिलाड़ी में इतना ज्यादा रोल मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो उनकी टीम उनके आने से सेटल भी हो जाती है। तो IPL Auction से पहले एक काम जो होना था ना वो तो हो गया, लेकिन उसमें एक लोचा आ गया। क्या लोचा आ गया? वो ये कि ऐसा सुनने में आ रहा है कि वो कीपिंग शायद नहीं करेंगे या हो सकता है लास्ट में कीपिंग करना स्टार्ट करें, मतलब उनके विकेट कीपिंग पे संशय है इस IPL में। तो सिंपल सी बात है, ऑक्शन स्ट्रेटजी में गए होंगे तो ये वाला जो प्लान है ना उनके दिमाग में रहा होगा, तो वो सब कुछ देखेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपका फेवरेट सिद्धांत त्रिपाठी और हम इस वीडियो में देखने वाले हैं दिल्ली कैपिटल्स के Auction Analysis को। मतलब ऑक्शन में वो किस प्लान से गए थे, क्या वो प्लान पूरा हो पाया, अगर पूरा हो पाया तो किस हद तक पूरा हो पाया, मतलब जो भी कमियां थी क्या अब वो इस ऑक्शन में प्लेयर्स को लेने से छिप गई और क्या वो एक मजबूत टीम बन के सामने आई है, सब कुछ देखेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप लोग थोड़ा सा अपना प्यार और समर्थन दे दीजिए, जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक और शेयर। आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को क्या करेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लेंगे जिससे आप लोग को टाइमली नोटिफिकेशंस मिलता रहे। और भाई यहाँ पे बहुत ज्यादा इंटरेक्टिव वीडियो आने वाली है तो वीडियो को लाइक शेयर तो कर ही दीजिएगा, सब्सक्राइब भी करके रखिएगा चैनल को, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो ऑक्शन स्ट्रेटजी में जो भी इनका स्ट्रेटजी रहा होगा उसको जानने से पहले हमें देखना पड़ेगा कि इनका स्क्वाड क्या था ऑक्शन से पहले और उसमें क्या कमियां थी। तो ये है इनका स्क्वाड ऑक्शन से पहले। तो अगर आप इस स्क्वाड को ध्यान से देखेंगे तो आपको एक चीज पता होगी, वो ये कि जो मैंने शुरुआत किया था क्या कि Rishabh Pant खेलने वाले हैं, लेकिन किस हद तक खेलने वाले हैं उस पर थोड़ा डाउट है भाई। एक, एक तरीके से कैरियर थ्रेटनिंग, क्या मतलब लाइफ थ्रेटनिंग उनकी इंजरी थी, एक्सीडेंट जो हुआ था, और भगवान ना करे और किसी के साथ ही एक्सीडेंट हो, लेकिन Rishabh Pant ने जिस जज्बे से उससे वापसी की है उसके लिए उनको दिल से सलाम। और जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अभी वो धीरे धीरे वापसी करेंगे। तो ऐसा सुनने में आ रहा है IPL से पहले थोड़ा सा डोमेस्टिक क्रिकेट खेलेंगे और फिर उसके बाद एज ए कीपर शायद वो नहीं खेलेंगे IPL में। तो ये प्लान बहुत ही मतलब उनके दिमाग में रहा होगा क्योंकि Rishabh Pant कीपिंग नहीं करेंगे तो कीपिंग करेगा कौन, तो वो वाला प्लान एक रहा होगा। तो सबसे पहले अगर आप ये देखेंगे तो उनके पास अच्छा कीपर नहीं है क्योंकि Rishabh Pant नहीं है, एज ए कीपर नहीं है, एज ए कैप्टन और एज ए बैट्समैन है। तो उनके उन मतलब उनको चाहिए था एक विकेट कीपर। तो कमी नंबर एक है कि उनके पास विकेट कीपर कोई नहीं है। दूसरा, Rishabh Pant आएंगे तो क्या वो उसी स्टाइल में बैटिंग कर पाएंगे जैसा पहले करते थे? तो उस चीज को भी थोड़ा सा परखने के लिए या उस कमी को थोड़ा सा दूर करने के लिए जो अब दिल में एक रिस्क आ चुका है टीम के, उसमें रिस्क आ चुका है कि क्या होगा अगर ऋषभ पंत उस फॉर्म में वापसी ना कर पाए, तो फिर उनको एक ऐसा मिडिल ऑर्डर का हिटर चाहिए था जो अपने दम पे गेम को बदल दे, ठीक है। तो दूसरा उनको यहां पे एक चाहिए था आ, मतलब एक मिडिल ऑर्डर का तगड़ा हिटर जो अपने दम पे गेम बदल दे, तो क्या उसको ले पाए हैं। और तीसरी कमी अगर आप देखेंगे ना तो वो ये है कि इंजरी प्रोन ए नॉर्किया, मतलब एनरिक नॉर्किया, उनका इन्हें बैकअप चाहिए था जो पेस भी जनरेट कर सके, और खासकर दिल्ली कैपिटल्स का जो पिच था लास्ट सीजन ना, वो स्पिन फ्रेंडली नहीं था, पेसर्स को थोड़ा एडवांटेज मतलब था बैटर्स को एडवांटेज, लेकिन उसमें वही पेसर्स सफल हो रहे थे ना जो अपने पेस से बल्लेबाजों को मात दे रहे थे, जो लगातार शॉर्ट बॉलें फेंक सकते थे। तो वैसा भी गेंदबाज चाहिए था बैकअप के रूप में जो एनरिक नॉर्किया को असिस्ट कर सके, या नॉर्किया को ये दो मैच खिलाए फिर उनको रेस्ट देके उस वाले गेंदबाज को खिला दे। तो कुल मिला के अगर इनकी कमियां देखेंगे तो इनको चाहिए था एक मिडिल ऑर्डर का तगड़ा खिलाड़ी, और वो बेसिकली इंडियन डोमेस्टिक सर्किट में ज्यादा बचे नहीं है क्योंकि बाकी सारे टीम उनको खरीद चुकी हैं और बाकी सबको रिलीज नहीं किया गया है। तो एक ओवरसीज मिडिल ऑर्डर इन्फोर्सर उन्हें चाहिए था। दूसरा एक बैकअप विकेट कीपर चाहिए था जो कि ऋषभ पंत के जगह कीपिंग कर सके, ठीक है। और तीसरा उन्हें एक बैकअप पेसर चाहिए था जो इंजरी प्रोन ए नॉर्किया की जगह ले सके, अगर वो इंजर्ड रहते हैं तब, और इंजर्ड नहीं रहते हैं तो दो मैच खिला के एक मैच में रेस्ट देने के लिए उस समय उनकी जगह ले सके। तो ये तीन था। अब उसमें भी एक काम किया जा सकता था। क्या काम किया जा सकता है? क्योंकि देखिए इंडियन बैकअप विकेट कीपर आपको मिलेंगे, लेकिन कई बार ऐसा होगा ना कि वो छोटे लेवल पे चले लेकिन IPL में ना चले, तो उसके लिए इनको एक ऐसा विकेट कीपर बल्लेबाज भी चाहिए था कि उसका काम यहीं पे हो जाए। जो ओवरसीज मिडिल ऑर्डर इन्फोर्सर है ना, उसी में क्यों ना एक ऐसा ओवरसीज बल्लेबाज ले लिया जाए जो कीपिंग करे। तो कुल मिला के इनका ये तीन कमियां थी और इसे दूर करना था। तो क्या दिल्ली इसको दूर कर पाई है? क्योंकि इनका और ज्यादा कमी नहीं है। अगर पृथ्वी शॉ ओपनर में फ्लॉप भी होते हैं तो उनके पास मिसल मार्स है, उनको ऊपर करवा के बाकी सबको नीचे कर लेंगे तो उससे कोई मतलब कोई ज्यादा घाटा होने वाला नहीं है, पृथ्वी शॉ नहीं भी चले तो। तो कुल मिला के ये तीन मेन उनकी कमियां थी, तो उसको दूर कर पाए हैं कि नहीं। तो अब देखते हैं कि ऑक्शन में इन्होंने किसको खरीदा। तो ऑक्शन में ये गए Harry Brook के साथ, टी स्टब्स के साथ, रिकी भुई के साथ, Kumar Kushagra, रसिक दर, झाय रिचर्डसन, सुमित कुमार, स्वास्तिक चिकारा और सही हो। ये था इनका जो ऑक्शन में खरीदे गए प्लेयर्स उनका लिस्ट। तो अब ध्यान से देखते हैं जो खरीदे गए प्लेयर हैं क्या वो उस कैटेगरी में फिट बैठते हैं जिनकी इनको कमी थी। तो पहले प्लेयर नंबर वन है Harry Brook, जो शायद और तगड़ा जाते हैं, लेकिन वो जो लास्ट सीजन का कह सकते हैं खराब परफॉर्मेंस था ना, वो इनके पक्ष में नहीं गया। तो Harry Brook वो मिडिल ऑर्डर इन्फोर्सर हैं जिनसे काम चल सकता है और यकीन मानिए आगे ये बहुत तगड़ा खेलने वाले हैं। और इन्होंने अपने स्पिन के कमी पे भी वर्क किया है। अफगानिस्तान के खिलाफ स्पिन फ्रेंडली ट्रैक पे अच्छा खेला और बाकी फिर वेस्ट इंडीज में अच्छा खेला है अभी। तो कुल मिला के वो काम Harry Brook तगड़ी तरीके से कर सकते हैं, तो ये उस कमी को जरूर पूरा करते हैं।
अब उसके बाद देखिए दो और कीपर बल्लेबाज इन्होंने लिया है, जो मैंने बोला था कि उसमें चालाकी लगाई जा सकती थी कि मान लीजिए जो इंडियन विकेट कीपर आता है वो अच्छा नहीं करता है, तब क्या होगा। तब के लिए इन्होंने ले लिया टी स्टब्स को। ये भी तगड़े हिटर हैं और खासकर अगर बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक रहा ना तो ये मैच का रुख बदल सकते हैं अपने दम पे। और उसके अलावा एक लिया है इन्होंने सही होप को। अब इनको क्यों लिया है इसका पीछे भी मैं लॉजिक बता देता हूं। ये तगड़े हिटर तो नहीं है लेकिन स्पिन के अच्छे प्लेयर हैं। अब दिल्ली का जो पिच होता है ना वो स्पिन फ्रेंडली भी कई बार होता है। पिछले सीजन तो मैक्सिमम बैटिंग फ्रेंडली था, लेकिन फिफ्टी परसेंट टाइम वहां पे स्पिन फ्रेंडली होने के चांसेस हैं, तो ये स्पिन के अच्छे प्लेयर हैं। तो मतलब ये इतना लेके चल रहे हैं कि हमारे पास मान लीजिए भारतीय विकेट कीपर जिस पे हमने खर्चा किया वो कीपिंग अच्छा नहीं करता है, तो क्यों ना हम ओवरसीज से वो काम कराएं, क्योंकि उन्हें खिलाना तो है ही एक प्लेयर वो मिडिल ऑर्डर में। तो उन्होंने Harry Brook को रखा हुआ है कि अगर कीपर अच्छा निकल गया जो भारतीय कीपर है तो हमें जरूरत नहीं पड़ेगी, तो हम इनके साथ जाएंगे। अगर वो नहीं खेले आ, मतलब कि वो विकेट कीपर अच्छा नहीं खेला, तो फिर ये टी स्टब्स और सही होप के साथ जाएंगे डिपेंडिंग अपॉन पिच कंडीशन। तो मतलब बैकअप बहुत तगड़ा इन्होंने रखा हुआ है, ये ध्यान दीजिएगा। उसके अलावा अब इंडियन विकेट कीपर में इनको इन्होंने किसको टारगेट किया, तो इंडियन विकेट कीपर में इन्होंने टारगेट किया हुआ है Kumar Kushagra को। हालांकि रिकी भुई भी हैं, लेकिन Kumar Kushagra को इन्होंने दिया है 7.2 सीआर, मतलब कुछ तो बात होगी। तो बात इनमें यही है कि अभी हालिया दिनों में इन्होंने काफी इंप्रेस किया है। एक मैच में ऐसा इनिंग उन्होंने खेला जब इनकी टीम हार रही थी और इन्होंने बहुत तगड़ा नॉक खेल दिया डेढ़ सौ के आसपास का, और उससे भी इंप्रेस हुए। प्लस इनमें बोला जाता है कि थोड़ा सा एम एस धोनी का स्टाइल भी है और अच्छे हिटर हैं। और Sourav Ganguly तो सीधे बोलते हैं there is a bit of M S Dhoni in Kumar Kushagra. तो आने वाले एक बड़े थिंग के रूप में इनको देखा जा रहा है। अब देखते हैं भाई, डोमेस्टिक में प्लेयर अलग खेलते हैं, लेकिन जब बड़ा लेवल होता है ना तो कई बार वो प्लेयर चल नहीं पाते। तो वो ये मान के चल रहे हैं, हो सकता है ये ना चले, ना चले तो इनके पास बैकअप में है भाई विकेट कीपर बल्लेबाज, ये तब भी खिला सकते हैं। तो कुल मिला के ये कुशाग्र पे भरोसा तो कर ही रहे हैं, लेकिन उसके अलावा जो टैलेंटेड एक दो विकेट कीपर और हैं, रिकी भुई के साथ चले गए, ये भी ठीक ठाक मतलब हिटिंग कर लेते हैं। उसके अलावा फिर सही होप और टी स्टब्स को बैकअप में रख लिया, मतलब इनका विकेट कीपर वाला पूरा डिपार्टमेंट जो फोकस था ना वो उस पर हंड्रेड परसेंट खरे उतरे। अब बात करते हैं वो नॉर्किया वाला जो बैकअप है वो पूरा हुआ कि नहीं। तो नॉर्किया वाला बैकअप में के रूप में इन्हों, इन्होंने लिया है झायर रिचर्डसन को, जो पांच सीआर में। और झायर रिचर्डसन के बारे में मैं बता दूं आपको, अगर ये इंजर्ड नहीं होते तो ये ऑस्ट्रेलिया टीम के रेगुलर हो सकते थे अभी तक। इनके पास सब कुछ है, मूवमेंट, पेस, बाउंस, तगड़ा हिटिंग, चेंज ऑफ पेस, मतलब सब कुछ इनके पास है। तो कुल मिला के ये जो बैकअप है ना नॉर्किया का, वो भी काफी अच्छा है। तो ओवरऑल इनका जो तीनों कमियां थी, विकेट कीपर बल्लेबाज, इंडिया का विकेट कीपर बल्लेबाज और उसके अलावा जो नॉर्किया का बैकअप था, उन सब पे ये पूरी तरह से खरे उतरे हैं। मतलब ऑक्शन में ये जो लेके गए थे ना मूड बना के, वो इनको मिला है, वो भी कम प्राइस पे। बस यहाँ पे इंडियन विकेट कीपर में इन्हें थोड़ा सा खर्चा करना पड़ा, नहीं तो बाकी सारे बल्लेबाज जिस प्राइस पे मिलने चाहिए था ना उससे कम पे मिले हैं। मतलब ऑक्शन इनके लिए मेरे हिसाब से पूरा सफल रहा है। अब बस दिक्कत ना हो जाए कि प्लेयर आउट ऑफ फॉर्म ना हो जाए, नहीं तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये टीम वास्तव में अच्छा करेगी और बेसिकली नॉकआउट फेज में इनको जाना चाहिए। थोड़ा सा इनका प्रोबेबल इलेवन हम देख लेते हैं एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, तो वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो अब यहां पे हम देखेंगे क्या वो प्लेइंग इलेवन जो दिखाई दे रहा है वो मजबूत दिखाई दे रहा है, सेटल दिखाई दे रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर सेटल नहीं दिखाई देगा फिर ऑक्शन आपका अच्छा जाने से कोई फायदा नहीं। तो देखते हैं ओपनिंग के लिए इनके पास डेविड वार्नर हैं, पृथ्वी शॉ हैं, मिशेल मार्श, Rishabh Pant, नंबर पांच पे Harry Brook, फिर Kumar Kushagra, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, ए नॉर्किया, खलील अहमद, मुकेश कुमार। पेस अटैक इनका पहले से ही अच्छा है, इनके पास मुकेश कुमार हैं, खलील अहमद हैं, ए नॉर्किया हैं, जरूरत पड़ी तो बैकअप के लिए मिशेल मार्श हैं, तो पेस अटैक तो अच्छा है ही, नॉर्किया नहीं खेले तो झाय रिचर्डसन है। तो कुल मिला के पेस अटैक काफी सेटल्ड है और इसमें खलील अहमद, मुकेश कुमार दोनों इंडिया से भी खेल चुके हैं और मुकेश कुमार तो करंटली खेल भी रहे हैं और खलील अहमद पता नहीं क्यों अब नाइंसाफी किया जा रहा है, नहीं तो बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। तो कुल मिला के इनका पेस अटैक अच्छा है, स्पिन में तो कोई सानी ही नहीं मिलेगा। इनके पास इंडिया के दो मेन स्पिनर अक्षर पटेल, कुलदीप यादव हैं और तगड़े हिटर हैं, पावर हिटर्स इनके पास। तो कुल मिला के इनका टीम भी ऑक्शन के बाद काफी सेटल्ड है, प्लस इनके पास बैकअप विकेट कीपर्स भी हैं। अगर Kumar Kushagra अच्छा नहीं करते हैं तो ये किसको खिला लेंगे, Harry Brook के जगह ये चले जाएंगे। अगर स्पिन फ्रेंडली है तो सही होप के साथ, नहीं तो टी स्टब्स के साथ। तो कीपिंग वाला झंझट तो खत्म, मतलब Kumar Kushagra का भी बैकअप ये लेके जा रहे हैं, भले उनको 7.2 सीआर में खरीदा है। और उसके अलावा अगर Kumar Kushagra फ्लॉप होते हैं तो इनके पास डोमेस्टिक में अच्छे प्लेयर्स हैं जो उनका जगह ले सकते हैं। यश ढुल हैं, उनको मौका दिया जा सकता है, या पृथ्वी फ्लॉप होते हैं तो यश ढुल को ये यश ढुल को ये फिर से मतलब रोल दे सकते हैं अच्छा खासा, क्योंकि काफी टैलेंटेड बल्लेबाज हैं। तो इनका जो टीम है ना वो काफी बेहतरीन दिखाई दे रहा है, सेटल दिखाई दे रहा है और बैकअप भी है इनके पास। तो इससे ज्यादा और क्या लोगे भाई दीपिका। तो सिंपल सी बात है, टीम काफी सेटल्ड है और Lalit Yadav most probably impact player के रूप में आएंगे, आ, क्योंकि जनरली ये ललित यादव को इंपैक्ट प्लेयर में लाते हैं। फ्लोटर्स कौन कौन हो सकते हैं, मतलब कुछ मैचेज में किसी एक प्लेयर को रिप्लेस कर सकते हैं, जैसे झाय रिचर्डसन नॉर्किया की जगह आ सकते हैं, यश ढुल वही दोनों प्लेयर्स, पृथ्वी शॉ फ्लॉप हुए तो, Kumar Kushagra फ्लॉप हुए तो, ईशांत शर्मा एक आध मैच खेल सकते हैं, सही हो T Stubbs depending upon Kumar Kushagra के कीपिंग स्किल पे। तो ये थे इनके फ्लोटर्स। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ऑक्शन में अब इनको आप कितना रेटिंग देंगे, तो मेरे हिसाब से इनका ऑक्शन अच्छा गया है। हाँ, थोड़ा सा ओपनर में पृथ्वी शाह का फॉर्म गड़बड़ है, तो ये किसी और ओपनर को टारगेट कर सकते थे, तो वहां पे थोड़ा सा मैं इनका एक पॉइंट कट करना चाहूंगा। लेकिन वहां पे भी मिशेल मार्श है इनके पास, तो ये कभी भी मिशेल मार्श से ओपन करवा सकते हैं।
तो कुल मिला के ऑक्शन इनका बहुत ही अच्छा गया है और शायद सबसे बेहतरीन ऑक्शन जिन टीमों का गया है ना, उन टॉप तीन टीमों में ये टीम है। तो कुल मिला के ऑक्शन में मैं इनको देने वाला हूं साढ़े नौ रेटिंग। आधा रेटिंग मैं इसलिए कट कर रहा हूं, वो इसलिए क्योंकि थोड़ी सी अगर ये ओपनिंग जोड़ी पे और ध्यान दे देते ना, हालांकि बैकअप है मिशेल मार्श, लेकिन वहां पे थोड़ा सा मैंने आधा पॉइंट इनका कट कर लिया है। तो आप भी बताइएगा अपने हिसाब से कि इनका ऑक्शन कैसा गया, आप भी रेटिंग जरूर कमेंट करके बता दीजिएगा। और हाँ, जरूर बताइएगा कि दिल्ली कहां तक इस बार पहुंचने वाली है, क्या अब दिल्ली इनके लिए दूर रहेगा या दिल्ली नहीं बेसिकली IPL ट्रॉफी इनसे दूर रहेगा या इस बार ये IPL ट्रॉफी जीतने वाले हैं। तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों को टाटा बाय बाय, धन्यवाद।